Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज है Ramadan day एट और सहरी में मम्मा बना रही हैं रोटी और उसके साथ अंडा। अंडा रोटी मैं खाऊंगी और ये चिकन चिली जो रात में बनी थी वो मम्मा और हेरा पे खाएंगे। चाय भी थी मगर मैं आप लोगों को नहीं दिखला पाई थी। और बस मैंने खा लिया है और सहरी का टाइम ख़त्म होने जा रहा है तो मैं लास्ट टाइम पानी पी रही हूँ, फ़िल्टर का नॉर्मल वाटर। और ये देखिए अभी कितनी रात मतलब अज़ान तो हो गई है और धीरे धीरे लोग आना शुरू हो गए हैं। बस फिर अब मैं भी नमाज़ पढ़ूँगी और थोड़ा सा कुरान शरीफ की तिलावत करूँगी। अब मैं जा रही हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए और जब मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ तो थोड़ा सा कुरान पढ़ रही हूँ। और अब पता आप लोगों को मेरी सुबह हुई थी बारह बजे मतलब पहली बार मैं बारह बजे उठी और मैं ना वैसे तो छः बजे सोई थी और बारह बजे उठी थी तो सही है। और फिर बारह बजे उठने के बाद मैं कुरान नमाज़ पढ़ी ज़ोहर की और आ, मैं थोड़ा सा टीवी देखने लगी थी तीन बजे डोरेमोन देख रही थी। ये मेरा फेवरेट कार्टून है। और फिर चार बजे से इफ़तारी की तैयारियाँ शुरू हुई थी। मैं तो आप लोगों को मतलब चार साढ़े चार बजे दिखला रही हूँ। और यहाँ पे आज बनेगा दही बड़ा तरबूज का शरबत और बनेगा गोल गप्पा जो कि मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है। ये गोलगप्पे का पानी हम लोग घर पे बना रहे हैं और इसका चोखा पानी और चोखा तो घर पे बन रहा है, मगर ये जो है ये पापा बाहर से लाए हैं क्योंकि ना मुझे घर की उतनी पसंद नहीं है। और फिर हमारे इफ़तारी लग गई है, आज खूब सारी इफ़तारी थी और ना मैं आप लोगों को दही बड़ा दिखाना भूल गई थी मतलब अभी वो आया नहीं था किचन से। और ना मेरा पता नहीं क्यों जो कमेंट रहता है ना वो ऑफ़ हो जाता है तो आप लोग कमेंट्स नहीं कर पाते हैं, सॉरी। और बस, और फिर इसके अलावा मैं नहीं बना पाई थी। तो वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आप लोगों को ऐसे व्लॉग वन टू थर्टी डे का मिल सके। वैसे तो आ, मैं थ्री फोर और फाइव डे का वीडियो नहीं बना पाई थी, उसके लिए सॉरी, बाय बाय।